जवालाल नहरू विश्व इद्याले में करिबन एक सफ़ता बाद क्लासिस जो है वो फिर से शुरू हो रहे हैं इस वक्त हम जवालाल नहरू के में गेट यानि की नौर्थ गेट पर मौझूद हैं और धीरे धीरे जो स्टूड़न्स है वो में गेट से अंदर घुसते जा रहे हैं एंट्री कर रहे हैं एक स्टूड़न्ट इस वक्त हमारे साथ है यह उनसे भी बात करते हैं आपका नाम क्या है सुधाकर आप कौन से सब्जेक्ट के स्टूइंट हैं MBA आपने registration कराया है अभी तक आपने कली कराया है तो ये दबाव में रहकर कराया है या फिर आपको कराना ही था नहीं नहीं कोई pressure नहीं था जो है schedule के साब से किया है तो लगातार जो जे नियू ऐसी है चात्र संग जो आपका है वो अपील कर रहा है स्टूइंट से कि आप ना कराया registration तो क्या आपको भी रोका गया था नहीं मुझे किसी रोका नहीं नहीं अपील जो की गई आप आपको की गई थी कि जिसको boycott के लिए involve होना है वो हो सकता है नहीं होना है वो नहीं हो सकता बर ऐसा किसी ने force ने किया था लगातार ऐसी भी खबरे आ रही थी जो 5 जनवरी को हिंसा होई उसके दौरान ये खबर आए कि जो server room है वहाँ पर server जो है उसको block कर दिया गया था रूम को लॉक कर दिया गया था इस बारे में कुछ बताएंगे नहीं एक्चुली उस समय मैं छुटी में था और मैं अपने होम्टाउन में था तो मुझे नहीं पता पांस तारीक को यहां पर क्या हुआ उसके बारे में कोई जान करी नहीं है तो अब आपकी क्लासेज समूथ चलें सुचारू रूप से चलें इसके लिए आप क्या चाहते हैं प्रशासन किस तरीके के कदम उठाए एक्चुली एम्बीए की क्लासेज पहले भी समूथ थी अबीए में कोई रोक टोक नहीं है अंबीए एंजिनियरिंग जो क्लास इंजिनियरिंग का निम पता मुझे लेकिन अंबीए खॉलासे से स्मूद चल रही थी वहाँ पर अपर ऐसा नहीं हुआ था कि किसी ने कुछ गेट पर रोका है या किसी ने कुछ किया है बाकी स्कूलों का तो मैं नहीं जानता बट MBA क्लासे पहले से स्मूथ थी करिबन कितने स्टूइंट्स हैं आपकी क्लास में हमारी क्लास में 50 की स्ट्रेंथ है और अंदाजा होगा आपको करिबन कितनों ने रिजिस्ट्रेशन करा लिया है अभी दग आई थिंग 24 जनों ने करवा लिया है और 15 तक डेट एक्स्टेंड किये तो साय तीन दिन में और भी हो जाएंगे यानि कि आधे जो लोग हैं 50% लोगों ने करा लिया है तो करिबन आपकी कितनी फीस पहले से बढ़ी है अब तक नई MBA की फीस और जादा ही है हमारी दो साल की फीस 12 लेक है वो है 12 लाग पहले से थी और बढ़ने के बाद कितनी हुई है बढ़ा ही नहीं गई है हमारी जो 12 लाग है वो 12 लाग ही है हमारी पहले से इतनी फीस थी और इतनी रहे जो comparatively जैसे कहा जाता है कि जैनियू में फीस कम रहती है तो उसमें MBA के स्टूइंस को कंसिडर नहीं किया जाता है एंजिनियरिंग और MBA के स्टूइंट के फीस पहले से जादा है यह हमारी पहले जितनी जैसी बाकी स्कूलों की फीस है उतनी फीस हमारी नहीं है हमारी फीस पहले से जादा है आप लोगों ने इसका कोई प्रदर्शन नहीं किया था प्रदर्श है कि जेन्यू में आज से सुमवा से क्लासेश शुरू हो गई हैं दीरे दीरे जो स्टूट्स है वो एंट्री गेट से अंदर जा रहे हैं हलाकि जो में गेट पर दर्वाज जो है इस पर आप देखेंगे ताला अब भी जड़ा हुआ है यहां से गाडियां फिलहाल अलाउड का छात्र संग है वो लगातार स्टूडेंट से भाईकाँ आपिल कर रहा है कि रइजिस्ट्रेशन зан करें कख्याओं को बाईकाट करें और जब तक की फीस रोल्बैक नहीं होता है तब तक कोई भी छात्र कख्याओं में ना बैठे वापस से जान ना करें यह अपील जे जीते इंद्रु के साथ अजातिका सिंग एबीपी न्यूस दिली